Hey everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है कि आपके जीवन में क्या आने वाला है जिसके बारे में शायद आप जानते नहीं हैं। Unexpected changes in your life so obviously is going to come. So of course it is a timeless collective for all zodiac signs and it is a general prediction. Channel को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। Instagram में फॉलो करें Sudakshina one three six nine and you can also subscribe my another channel. आज जो आप पत्ते दिख रहे हैं, इससे पहले मैंने जो लीफ ड्रॉ किया था वो था मैपल लीफ, और ये जो लीफ है गाइज ये है पीपल लीफ। आप जानते ही हो पीपल पेड़ इतना शुभ होते हैं कि आ, इस पेड़ के नीचे ही लॉर्ड बुद्धा जी को एनलाइटनमेंट मिला था, ठीक है। सो, आपके जीवन में भी बहुत खुशहाली हो, आपके जीवन में भी अंधेरा दूर रहे और हमेशा रोशनी हो। इसी के साथ हम शुरुआत करते हैं आपकी रीडिंग को। Best of luck to all of you. So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके ज़िंदगी में किस तरह के बदलाव आने वाले हैं जो पहले कभी नहीं हुआ, या ये मेरे व्यूअर्स जो है कभी भी एक्सपेक्ट नहीं किए थे। सो आई डू फाइंड, ठीक है, थोड़ा सा समय दे दीजिए मुझे। ओके, आई डू फाइंड कि आपके जो है ना, आपको जैसे ना इन द पास्ट जैसे कुछ चीज़ों को करने के लिए, मतलब प्रैक्टिकली करने के लिए जैसे रोका गया था, ठीक है। मे बी आपको बोला गया था कि आप डिज़र्व नहीं करते, या आपको परमिशन नहीं दिया गया था, या आपको आपके टैलेंट होते हुए भी जैसे अप्रूवल नहीं मिला। इस तरह से मुझे कुछ हादसाएं दिखाई दे रहा है इन द पास्ट जो जनरली आपको बहुत ज़्यादा, it was very shocking for you, ठीक है। सो आप जैसे तब से ना अपने आप को बहुत ज़्यादा शारीरिक और मानसिक दौर से आप गुजर रहे थे, बड़ा बहुत बड़ा कमज़ोर जैसे दिख रहे थे आप, ठीक है, और अपने आप को अब अभी भी अब कमज़ोर महसूस करते हैं। सो बट ऐसा सिचुएशंस, ठीक है, वो हमें और स्ट्रांग बनाते हैं। आने वाले समय में मुझे दिख रहा है that strength inside you, that power inside you is definitely going to give you awareness. वो जो शक्ति आपके अंदर है, वो जो पावर आपके अंदर है, वो ज़रूर आपकी ज़िंदगी में रंग खिलेगा। यहाँ पे मुझे दिख रहा है you are going to meet one person जिनके साथ आपका मीटिंग, फर्स्ट मीटिंग ही बहुत सक्सेसफुल होगा, चाहे वो बिजनेस डीलिंग्स हो, चाहे वो आपके सोलमेट रिलेशनशिप हो। The first date, the first meeting will be extremely successful, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे कुछ लेटर्स जैसे एच, के, आई, ठीक है, मुझे दिख रहा है। यहाँ पे जेमिनाई हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे मुझे दिख रहा है maybe you are two twin souls और आप यूनाइट हो रहे हैं, आपकी मिलन हो रही है यहाँ पे। जो इंसान के साथ आपकी मुलाकात होगी कहीं ना कहीं पे, वो कभी भी आपके साथ ऐसा बर्ताव नहीं करेंगे जिससे आपकी मन जो है वो दुखी होते हो। वो आपको समझेंगे they will be much more empathetic in nature जैसे आपने प्रीवियस रिलेशनशिप में बहुत कष्ट झेला है, आपने हमेशा देखा है कि आपके कुछ दिनों तक तो रिश्ते अच्छे चल रहे थे, बाद में आप ही का इनिशिएटिव से ही चल रहा था। जैसे उन्होंने आपको टिकट फॉर ग्रांटेड कर लिया, जैसे उनको लगा कि नहीं इसी का ही ज़्यादा है तो यही मेरे पास आ जाए, ठीक है, मैं क्यों फ़ोन करूँगा, मैं क्यों फ़ोन करूँगी, इसकी पड़ी है ना तो यही आ जाए, मैं नहीं करने वाला, मैं नहीं करने वाली। सो, इस तरह का रिश्ते आपको definitely it is not right for you. यहाँ पे क्रॉस साइन भी है, those relationships are not right for you. And हो सके तो ये इंसान जो भी आपकी ज़िंदगी में आएंगे वो आपकी पिछली जो दर्द है, दुख है, कष्ट है, उसको बहुत हद तक कम कर देंगे। एंड now I find कि जैसे मुझे यहाँ पे दिख रहा है it's like a temperance energy, जहाँ पे सब कुछ चीज़ जैसे आ, समानता के साथ हो रहा है, सब कुछ चीज़ में बैलेंस आप खुद ही ऑटोमेटिकली लेके आ रहे हो। पहले आप ज़्यादा फोकस करते थे अपने करियर में, या आप ज़्यादा फोकस करते थे लव रोमांस रिलेशनशिप में, लेकिन आप समझ पा रहे हो ऐसे नहीं चलेगा। Now I have to be on both sides, वो मुझे दोनों तरफ से ही संभाल के चलना पड़ेगा, वरना मेरा जो मैरिड लाइफ है या पर्सनल लाइफ है वो डूम हो जाएगा, या मेरा जो प्रोफेशनल लाइफ है वो भी ख़राब हो जाएगा, क्योंकि मुझे फैमिली सपोर्ट नहीं मिल रहा है। सो, कहीं ना कहीं पे अगर आप किसी के लिए कर रहे हो तो वो भी तो वापस आपको दे रहे हैं, it's like that, ठीक है। सो, यहाँ पे मुझे इस तरह से एनर्जीज नज़र में आ रहा है। ओके, किसी के आँखों में एक छोटा सा काला स्पॉट हो सकता है यहाँ पे आँखों के अंदर। आँखों की गुस्ताखियाँ, वो वाला गाना याद आ रहा है। ओके, सो मुझे लग रहा है you are going to spend a very, you can say that precious moments, जिसको बोला जाता है मूल्यवान समय, आप अपने साथी के साथ स्पेंड कर रहे हैं, जिसका अनुमान सिर्फ आप कर रहे थे। जैसे आपकी जैसे एक आशा था कि ठीक है मेरा पास ये घर होंगे, इस तरह के खिड़की होंगे जो समुंदर की लहरें को मैं देख पाऊँगी, या जो भी है नदी के लहरें को मैं देख पाऊँगी या पाऊँगा, whatever be it is, gender थोड़ा देख लेना आप लोग, ठीक है। और फिर वो खिड़की खुलेंगी, ठंडी हवा आएगी उसमें से। So you had a dream, right. और मेरे पार्टनर होंगे मेरे साथ, मेरे फैमिली होंगे मेरे साथ सपोर्ट करने के लिए।
So you are like that so your dreams जो आपके सपने हैं, वो हकीकत में बदलेंगे तभी जब आप खुद ब खुद विड्रॉ कर रहे हो फ्रॉम द नेगेटिव एनर्जीज ठीक है? यहाँ पे आपके हाथ में एक कप है। So there is a cup there is some victory ठीक है? कुछ ना कुछ आप कमा रहे हो, कुछ ना कुछ कामयाबी आपको मिल रहा है। भले ही ये कामयाबी लोगों के सामने छोटा हो या बड़ा हो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। But you are achieving it so you you are doing like this yes this is my trophy ये मेरी ट्रॉफी है, ये मेरी जो है, खुद का खून पसीना वाला जो है, मैंने मेहनत करके ये कमाया है, ठीक है? कोई यहाँ पे शॉर्टकट नहीं है। So I do feel like this और मुझे दिख रहा है कुछ लोगों के लिए आप शायद, ठीक है, आपके प्रेजेंट जो सिटी है स्टेट है कंट्री है, उसको आप छोड़ रहे हैं, दूसरा जगह सेटल होने की कोशिश कर रहे हैं तो उसमें आपको कामयाबी मिलेगा। You have to travel by flights जो आपकी प्रोफेशन होंगे इन फ्यूचर उसमें आपको फ़्लाइट में बहुत ज़्यादा ट्रैवल करना पड़ेगा। Maybe sponsored by your company जहाँ पे भी आपकी कंपनी में सिलेक्शन होगा, ठीक है, वो ही आपको भेजेंगे दूसरा जगह। यहाँ पे एक सेवन आ रहा है if you can see it's like that seven sixteen twenty five ठीक है forty three thirty four can be important numbers हो सकता है ये जो चीज़ें हैं वो सेवन डेज़ के बाद हो। ओके आई डू फाइंड कि आपकी जो इच्छाएँ है यहाँ पे देखो, यहाँ पे जो चीज़ें आया है, ये किसी एक पक्षी का पैर है, लेकिन पक्षी भी मिसिंग है, दूसरा पैर भी इसका मिसिंग है। सो, जैसे मुझे दिख रहा है कि अभी भी बहुत कुछ चीज़ अधूरा है आपकी लाइफ में, जो अभी भी कंप्लीट नहीं हुआ है एंड उस चीज़ों, उन चीज़ों के बारे में, ठीक है, आपको ध्यान रखना चाहिए कि तभी वो चीज़ कंप्लीट होगा जब आप ये ये चीज़ों को कंप्लीट करेंगे। मतलब कुछ चीज़ों को कंप्लीट करने के लिए भी बाकी चीज़ों को कंप्लीट करना पड़ेगा। फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे होता है ना कि अगर आपको एमबीए पढ़ना है सो आपको बैचलर डिग्रीज तो करना पड़ेगा। तभी जाके मास्टर्स मास्टर्स कंप्लीट करोगे तो होगा डॉक्टरेट टेंथ ट्वेल्थ कंप्लीट करोगे तो ही होगा बैचलर्स इस तरह से। सो, मुझे यहाँ पे इस तरह से दिख रहा है। डिवाइडेड डिवाइड साइन आ रहा है। I don't know why यहाँ पे पहली बार यहाँ पे आया है डिवाइड साइन डिवाइड सो मे भी हो सकता है कि कुछ आपके कंपनी में कुछ बॉस हो या मैनेजर्स हो जो विश्वास रखते हैं डिवाइड एंड रूल पॉलिसी जैसे इसको भड़काना इसके अगेंस्ट में, उसको भड़काना इसके अगेंस्ट में तो आप थोड़ा सा सेफ़ रहिएगा, ठीक है? या आपके डिपार्टमेंट में कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं, या आपके फैमिली में कुछ लोग ऐसे हो सकते हैं, या आपके मंगेतर, पता नहीं मैंने मंगेतर क्यों कहा, मंगेतर के साथ जो आपकी शादी होने वाली है, वहाँ उनका फैमिली में कुछ हो सकता है, ठीक है? फ्यूचर सोलमेट की फैमिली से कुछ हो सकता है कि डिवाइड एंड रूल पॉलिसी मतलब भड़का दो, फिर ऑटोमेटिकली रिश्ता जो है वो टूट जाएगा। सो, कुछ लोगों के लिए आपकी जो शत्रुएँ है, ठीक है, वो नहीं देख सकेंगे कि आप ऊंचाई तक जाए। यहाँ पे फाइव यहाँ पे नंबर आ रहा है। यहाँ पे बहुत बड़ा यहाँ पे साइन आ रहा है of you can say that bracket. पता नहीं मैथमेटिक्स इतना क्यों आ रहा है। Maybe you are focusing on mathematics right now, या मैथमेटिक्स का ट्यूशन करके आए हो फिर आप बैठे हो वीडियोस देखने, या आप बहुत कुछ कैलकुलेशंस कर रहे थे, ठीक है, and then you had that video. Okay, हो सकता है कि आप बहुत ज़्यादा फील करते हो कि आप मैथमेटिक्स में वीक है, सो आपको और प्रैक्टिस करने चाहिए आने वाले एग्जाम्स के लिए। So do it. Calculus, statistics, इस तरह के कोर्सेज में, में भी आप इंटरेस्टेड है, इसलिए यहाँ पे मुझे दिखाई दे रहा है। आने वाले समय में अगर आप इंटरेस्टेड है तो इसमें ही आपकी बहुत ज़्यादा तरक्की होने का चांसेस है, ठीक है। L letter is very important. Hmm, I do find आपके बहुत ज़्यादा अचीवमेंट जो होने वाले हैं, काफ़ी प्राउड फील करेंगे आपके जो परिवार वाले हैं, स्पेशली और पेरेंट्स और mom will feel literally proud. चाहे आप ऑनलाइन में पैसा कमा रहे हैं, चाहे आप ऑनलाइन में करियर कर रहे हैं, चाहे आप ऑफलाइन में करियर कर रहे हैं, जैसे वो पड़ोसी को मतलब ग्लैडली बोलेंगे कि देखो मेरा बेटा या बेटी जो भी है वो बहुत अच्छे से रोज़गार कर रहे हैं, वो बहुत अच्छे पोजीशन में है, ठीक है। I can feel like that और मेरा सार्थक हुआ, मतलब I am just feeling complete. आपके पेरेंट्स इस तरह से बोलेंगे कि मेरा परवरिश जो है वो बेकार नहीं गया है, मैंने ठीक तरह से, हो सकता है कि आपके मम्मी पापा को सुनना पड़ता था किसी और से, सो हो सकता है कि वो लोग जवाब दे क्योंकि आप अचीवमेंट करोगे। ओके, यहाँ पे जो मुझे दिखाई दे रहा है बेसिकली ना कि आपकी स्ट्रेंथ, पावर जैसे आ, किसी एक इंसान के ऊपर डिपेंडेंट है, it should not be like that. आप जैसे वो इंसान है तो ही मेरे पास शक्ति है, वो इंसान नहीं है तो मैं मेरे पास शक्ति गायब हो जाता है, वो नहीं होने चाहिए। The guidelines which I am giving, जो गाइडलाइन मैं दे रही हूँ उसको प्लीज़ फॉलो करें। आपकी जो करेज है, आपकी जो स्ट्रेंथ है वो खुद ब खुद आपके अंदर है। शायद आप ऐसे गलत फहमी में हो कि वो है इसलिए मैं वो हूँ, नो, ठीक है। टीम मेंबर्स से ज़्यादा लीडर की अहमियत ज़्यादा है, क्योंकि लीडर जो है ना वो जानता है या जानती है कि उसको क्या करना है, तो उसका हिम्मत टीम मेंबर्स से ज़्यादा ही होता है। That's why this person is a leader, ठीक है। सो ऑफ कोर्स जब अगर आपके जीवन में कुछ लोग हैं सिर्फ आपका थोड़ा बहुत साथ देने के लिए, फ़ायदा उठाने के लिए, और आपको लगता है लेकिन यही है मेरे स्ट्रेंथ, तो वो आपकी गलतफहमी भी हो सकता है। ओके, सो मेक श्योर कि आप जो सोच रहे हैं क्या वो सही है, क्योंकि मैं देख पा रही हूँ आपकी जो पावर है, आपकी जो फिजिकल स्ट्रेंथ है, उससे भी आप लोगों से बहुत ज़्यादा अलग दिख सकते हैं। आपको दूसरे का सपोर्ट नहीं चाहिए आगे बढ़ने के लिए। यू आर इनफ कैपेबल। हाँ, अगर आपके साथी जो है, जो भी जिनके वजह से आप स्ट्रेंथ पाते हो, ऐसा होता है कि false team, false grouping, grouping for false reason, कुछ लोग ग्रुप बना लेते हैं बहुत ही घटिया कारण के लिए, उस सारे ग्रुप में मत शामिल हो जाना प्लीज़, क्योंकि वो अपना फ़ायदा देख के निकल जाएँगे, ठीक है, प्रॉब्लम में आप ही आएँगे। So let me see unexpected क्या हो सकता है आपकी ज़िंदगी में। What unexpected can happen. Six of wands, मैंने यही कहा, अचीवमेंट आपको मैंने दिखाया था, यहाँ पे एक औरत के पास है। So whatever male female, जैसे कुछ चीज़ों को पाने के लिए कुछ चीज़ खोना पड़ेगा आपको, यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ आपको करना पड़ेगा। मे बी जो समय आप अपने लोगों के साथ बिता सकते हैं, लेकिन आपने लिया, वो ठान लिया आपने कि मुझे अचीवमेंट करके ही रहना है, सो आप करोगे। Aries, Leo, Sagittarius is important. Eight of pentacles, बहुत मेहनत से आप आगे पहुंचोगे। और यही मुझे लग रहा है कि आपको लग, लगता है हमेशा कि ये मेरे साथ है या ये मेरे साथ है तो ही मैं आगे बढ़ पा रहा हूँ या बढ़ पा रही हूँ, बट बिल्कुल ऐसा नहीं है, वो आपके लगन से आगे बढ़ रहा है काम। टू ऑफ पेंटिकल्स आप मैनेज कर पाओगे because there is infinity sign, world का कार्ड है। आई टोल्ड यू ट्रैवलिंग बहुत फ्रिक्वेंटली रहेगा आपकी ज़िंदगी में, ठीक है। फ्लाइट भी हो सकता है, आ, या you can say that rail route भी हो सकता है। Possibly ending of one relationship, एक रिलेशनशिप बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और दूसरा शुरुआत होगा। Taurus, Virgo, Capricorn, Leo, Taurus, Aquarius and Scorpio, ठीक है। तो 2023 का अप्रैल महीने का प्रेडिक्शंस मैं ऑलरेडी बहुत ही हद तक कंप्लीट कर चुकी हूँ, मैं दे भी रही हूँ, आप उसको देखें। और दो साइन बाकी है, that is Leo and Sagittarius, इनका बाकी है, बाकी सारे कंप्लीट है, ठीक है। So I hope you see the reading. So like, share and subscribe and do comment in the comment section and claim this reading by 6. Thank you so much.